हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल be topper में। सो फ्रेंड, जितने भी छात्र बीएड 2022 में प्रवेश लेने जा रहे हैं, यानी कि first round and second round हो चुका है और third round and fourth round की जो प्रक्रिया है वो चालू है। तो यहाँ पर आज ये video particular third round and fourth round वाले बच्चों के लिए है। तो अगर आपने थर्ड राउंड में काउंसलिंग कराया है और या फिर आप फोर्थ राउंड में काउंसलिंग करा रहे हैं तो आपके लिए यह वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वीडियो को एंड तक देखिए, क्योंकि अगर आप समय रहते चीज़ों को नहीं करोगे तो आपका साल बर्बाद हो जाएगा, आपकी सीट हाथ से चली जाएगी और आपको कॉलेज भी नहीं मिलेगा कोई। तो वीडियो अगर अच्छी लगे, इन्फॉर्मेशन अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक कर दिया करो भाई। पूरी वीडियो देख लेते हो, लाइक भी नहीं करते हो, सभी लोग लाइक कर दें एंड शेयर जरूर कर देना अपने दोस्तों को भी, ताकि उनको भी इन्फॉर्मेशन सही समय पर पहुँच जाए और उनको भी गलती ना हो और वो सही समय पर सारी चीज़ें कर लें और एडमिशन उनका हो जाए। तो भाई कॉमेंट सेक्शन में आपको कोई डाउट हो तो कॉमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ते हैं। इसके साथ साथ अगर आपको कोई डाउट है बीएड बीएड को लेकर, एडमिशन को लेकर, काउंसलिंग को लेकर, तो आप मुझे Instagram पे पूछ सकते हो, मुझसे बात कर सकते हो। Instagram का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, आप मुझे जाकर वहाँ पर Follow भी कर लेना और मैसेज कर देना। Follow करके मैसेज करोगे तो जल्दी रिप्लाई मिलने का चांसेस रहता है, क्योंकि फ़ोन पे नोटिफिकेशन आ जाता है तब मैसेज का। और अगर आप बिना Follow किए मैसेज करते हो तो वो रिक्वेस्ट इनबॉक्स में जाता है, उसका मैसेज का फिर पता नहीं चलता, जब मैनुअली देखा जाता है तभी रिप्लाई मिलता है। और फिर आप लोग नाराज़ होते हो कि सर रिप्लाई फास्ट नहीं मिलता है हम लोग का, आप तो रिप्लाई नहीं करते हो। जब रिक्वेस्ट बॉक्स में चला जाता है तो उसका कोई नोटिफिकेशन फ़ोन पर नहीं आता है कि किसी ने मैसेज किया है। तो वो जब मैं ध्यान से याद आता है मुझे, मैं देखता हूँ तो रिप्लाई करता हूँ। तो आप लोग ध्यान से Follow करके मैसेज करिएगा अगर आपको ज़रूरी हो, अभी के अभी रिप्लाई चाहिए। तो चलो भाई आगे बढ़ते हैं, जिनको भी आ, कुछ बात करनी है आप मुझे मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। तो भाई यहाँ पर आप सभी को पता है ये है आपका शेड्यूल, और यहाँ पर आज आप सबको पता है कि आज है पच्चीस तारीख, ठीक है। कितने तारीख है? आज है पच्चीस तारीख। और यहाँ पर आपके लिए ये पच्चीस यानी कि जो बच्चे हमारे हैं थर्ड थर्ड राउंड वाले एंड फोर्थ राउंड वाले, उनके लिए यहाँ पर ये दो डेट बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। कौन सी डेट? एक है यहाँ पर देखिए छब्बीस तारीख, ठीक है, एक पच्चीस तारीख और एक छब्बीस तारीख। पच्चीस तारीख जो है ये थर्ड राउंड बच्चों के थर्ड राउंड वालों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि थर्ड राउंड का जो काउंसलिंग है वो कंप्लीट हो गया था, अलॉटमेंट हो गया था भैया कितने तारीख को? इक्कीस तारीख को। इक्कीस तारीख को ही थर्ड राउंड वालों को पता चल गया था कि हमारा सीट मिला है हमें या नहीं मिला है, कॉलेज मिला है। तो भैया जिनको कॉलेज मिल गया था इक्कीस के बाद में फिर छुट्टियां स्टार्ट हो गई दिवाली की वजह से। तो बहुत सारे बच्चों ने भाई अभी तक जिन्होंने सीट कंफर्मेशन नहीं किया, अगर आपको सीट मिल गई है, कॉलेज मिल गया है, तो थर्ड राउंड वाले बच्चों के लिए आज अंतिम दिन है। बाकी का जो रिमेनिंग फ़ीस आपको दिखा रहा होगा छियालीस हज़ार कुछ रुपए या गवर्नमेंट मिला होगा, जो भी मिला है वो रिमेनिंग फ़ीस जमा करके आप सीट को जो है आप अपना कंफर्म कर लीजिए, क्योंकि कंफर्मेशन सीट कंफर्मेशन स्टार्ट हुआ था 26 से 25 तक ही रखा गया था डेट थर्ड राउंड वालों के लिए, कि आप 21 तारीख से लेकर 25 तारीख तक, यानी कि 21, 22, 23, 24, 25, 3-4 दिन का समय दिया गया था, आप सीट कंफर्म कर लो। अगर आज आप लास्ट डेट 25 तारीख है, थर्ड राउंड वालों के लिए बात कर रहा हूँ, थर्ड राउंड वालों में से जिन बच्चों को कॉलेज मिला है और अभी बाकी की फीस जमा करके सीट कंफर्म नहीं किया है, तो आज लास्ट डेट है 25 तारीख, ऑनलाइन हो रहा है, छुट्टी से कोई मतलब नहीं है, ऑनलाइन आप फीस पेमेंट करके सीट को कंफर्म कर लीजिए, वरना आपकी सीट जो है वो फ्री कर दी जाएगी और वो सीट चली जाएगी, पूल काउंसलिंग में जुड़ जाएगी, आपको कॉलेज नहीं मिलेगा, ठीक है, एडमिशन नहीं मिलेगा, सही, सही समय पर फीस सबमिट नहीं करोगे तो। थर्ड राउंड वालों बच्चे जिन्होंने फीस सबमिट नहीं किया है, कंफर्मेशन नहीं किया है, कंफर्म नहीं किया है, बाकी की फ़ीस जमा करके वो आज जमा करके सीट को कंफर्म कर लें, रिजर्व कर लें, और उसके बाद में कल आ, कल से 2-3 दिन के अंदर आप लोग जाकर कॉलेज में बाकी के डॉक्यूमेंट सबमिट कर सकते हैं। यानी सीट कंफर्मेशन के बाद 3 दिन का समय मिलेगा आपको कॉलेज में जाकर बाकी के डॉक्यूमेंट जमा करके एडमिशन लेने का। तो भाई छुट्टियां खत्म हो जाएगी जब तक, तो फिलहाल आज आप लोग बाकी की फ़ीस जमा करके आप लोग जिन्होंने कॉलेज का कंफर्मेशन नहीं लिया है वो करके अलॉटमेंट ले लीजिए, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पर 26 तारीख, आज फोर्थ राउंड वालों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि भैया फोर्थ राउंड वालों के लिए जो है रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग चल रहा है, जो कि आज लास्ट डेट है, क्योंकि कल से जो है वो कल आप केवल और केवल जिन्होंने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है, देख सकते हैं यहाँ पर 26 और 27 तारीख ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है फोर्थ राउंड वालों के लिए, क्योंकि फोर्थ राउंड वालों का यहाँ पर 26 तारीख और 27 तारीख आज लास्ट डेट है रजिस्ट्रेशन का। अगर आपने रजिस्ट्रेशन ही नहीं किया है, ठीक है, तो आज आखिरी दिन है रजिस्ट्रेशन करने का, और कल आखिरी दिन आपको मिलेगा रजिस्ट्रेशन और चॉइस आज कर सकते हो। जिन्होंने चॉइस नहीं किया वो चॉइस फिलिंग कर दीजिए आज, या जिसने रजिस्ट्रेशन नहीं किया तो रजिस्ट्रेशन आज कर दीजिए, वरना कल केवल चॉइस फिलिंग का मौका मिलेगा और रजिस्ट्रेशन बंद कर दिया जाएगा फोर्थ राउंड के लिए। तो भैया जिसने रजिस्ट्रेशन नहीं किया वो आज ही करे रजिस्ट्रेशन, चॉइस फिलिंग भले कर कर देना, जिन्होंने रजिस्ट्रेशन कर दिया था चॉइस फिल वगैरह नहीं किया है वो लोग कर लो, ठीक है, वरना यही इंपॉर्टेंट है, आप ये नहीं करोगे तो भाई आपका सीट चला जाएगा, खाली छोड़ दिया जाएगा। तो आप लोग जल्दी से काउंसलिंग करवा लो, आपका फिर अलॉटमेंट 28 तारीख को आ जाएगा, ठीक है। अलॉटमेंट रिजल्ट पता चल जाएगा फोर्थ राउंड वालों का 28 तारीख को पता चलेगा कि आपको कौन सा कॉलेज अलॉट हुआ है, ठीक है। उसके बाद आप 3-4 दिन में आपका आपको भी समय मिलेगा 31 अक्टूबर तक आप अपना सीट कन्फर्म करें, ठीक है। तो सारी चीज़ें बता दी आपको। तो भैया फटाफट आप लोग ये काम कर लो, जिनका छोटा है अभी पेंडिंग पड़ा है, त्यौहार में फंसे थे, कोई बात नहीं, हो गया दिवाली, अब इस पे ध्यान दे लो, वरना आपका करियर जो है एक साल बर्बाद हो जाएगा। तो बहुत बहुत शुक्रिया, उम्मीद करते हैं आपको हेल्प की होगी। अगर कोई और जानकारी चाहिए एक्स्ट्रा तो आप मुझे Instagram पे Follow करके मैसेज कर सकते हो, और चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करो भैया, जिनने ताकि नोटिफिकेशन मिलता रहे जो भी अपडेट आए। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लो। 2023 के लिए बहुत जल्द नवंबर, फर्स्ट नवंबर से 2023 के लिए entrance exam, BEd entrance exam का प्रिपरेशन स्टार्ट किया जा रहा है। जो छात्र फिर से पढ़ना चाहते हैं, जो नए बच्चे आपके वहाँ हैं, उनको भी बताइए हमारे चैनल के बारे में कि यहाँ से आप तैयारी कर सकते हो। बीएड एंट्रेंस की क्लासेस चलेगी 1 नवंबर से, ठीक है। Thank you so much.